Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे लौंग के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। दमा दमा के इलाज में लौंग का उपयोग। पाँच लौंग कूटकर एक कप पानी में उबालकर हल्का सा गर्म रहने पर दो चम्मच शहद मिलाकर इसके तीन भाग बनाकर नित्य तीन बार पिएं। इससे दमा का कफ सरलता से बाहर आ जाएगा और खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा। दांत में कीड़ा लगने पर लौंग को रखना या लौंग का तेल लगाना चाहिए। लौंग के तेल की फुरेरी लगाने से दांत दर्द मिट जाता है। पान खाने से जीभ कट गई हो तो एक लौंग मुंह में रखने से जीभ ठीक हो जाती है। उल्टी के इलाज में लौंग का उपयोग। चार लौंग कूटकर एक कप पानी में डालकर उबालें। आधा पानी रहने पर इसे छान कर स्वाद के अनुसार मीठा मिलाकर पीने से उल्टी ठीक हो जाती है। ऐसा दिन में कम से कम चार बार करें। दांतों के दर्द के इलाज में लौंग का उपयोग। पाँच लौंग एक गिलास पानी में उबालकर इसे नित्य तीन बार कुल्ला करने से दांत दर्द ठीक हो जाता है। दांत दर्द होने पर दुखते दांत पर लौंग का तेल लगाने से काफ़ी राहत मिलती है। सिर दर्द के इलाज में लौंग का उपयोग। पाँच लौंग पीसकर एक कप पानी में मिलाकर गर्म करें। आधा पानी रहने पर इसे छान कर इसमें चीनी मिलाकर पिएं। शाम को और सोते समय लेते रहने से सर दर्द ठीक हो जाता है। खांसी के इलाज में लौंग का उपयोग। लौंग और अनार के छिलके समान मात्रा में पीसकर इनका चौथाई चम्मच, आधा चम्मच शहद में मिलाकर नित्य तीन बार सेवन करने से खांसी ठीक हो जाती है। प्यास की तीव्रता होने पर उबलते पानी में लौंग डालकर पिएं, इससे प्यास कम होती है। आंत्र ज्वर या टाइफाइड में लौंग का पानी पिलाएं, इससे काफ़ी राहत मिलती है। पाँच लौंग दो किलो पानी में उबालकर आधा पानी रहने पर इसे छान लें और फिर इस पानी को बार-बार पिलाएं, इससे टाइफाइड में काफ़ी राहत मिलेगी। Okay friends, thanks for watching this video.